बनाइए अपने CSIR NET की प्रिपरेशन को आसान Unacademy Plus के सब्सक्रिप्शन के साथ। ज्वाइन करिए मेरे सारे लाइव क्लासेस सिर्फ और सिर्फ एक सब्सक्रिप्शन में, जहां पर आपको मिलेंगे बहुत सारे structure courses, complete notes, general aptitude की classes, test series, doubt clearing session. इतने ही नहीं, आप एक सब्सक्रिप्शन में सभी एजुकेटर्स को अटेंड कर सकते हैं। यूज करिए code JYOTI for getting the 10% discount on your plus subscription. और अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे गिवन मेल आईडी पे मेल कर सकते
अगर आप CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy Plus के सब्सक्रिप्शन पे 25% का डिस्काउंट चल रहा है और ये डिस्काउंट ऑफर आपको 20 अप्रैल से लेकर 24 ऑफ अप्रैल तक देखने को मिल सकता है। ये जो ऑफर है that is 25% का डिस्काउंट, ये आपको मिल रहा है 12 मंथ के सब्सक्रिप्शन पे एज वेल एज 6 मंथ के सब्सक्रिप्शन पे। इस 25% डिस्काउंट को पाने के लिए आपको यूज करना होगा code JYOTI. JYOTI code use करेंगे तभी जाकर आपको 25% का डिस्काउंट मिलेगा। और अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे इस गिवन मेल आईडी पे मेल कर सकते हैं, जो कि है J Y O T S one six five zero at the rate of Gmail dot com.
Hello everyone and it's me your educator JYOTI. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DEVELOPMENTAL BIOLOGY के कुछ क्वेश्चंस के बारे में जो कि DBT में पूछे गए हैं। So let's proceed. Last video में मैंने आपको डिटेल डिस्कशन के तौर पे बताया था कि क्लीवेज कैसे होता है, ठीक है। मैमल्स में आ, मतलब इनिशियली जब ऑर्गेनिज्म में डेवलपमेंट फेज चल रहा होता है, अर्ली डेवलपमेंट फेज, तो उस टाइम पे जाइगोट बनने के बाद जो जाइगोट होता है वो आग, आ, मतलब एम्ब्रियो बनने के स्टेज से पहले पहले बहुत ज़्यादा फास्ट तरीके से डिवाइड करता है। इसके लिए आपको ये बताया था मैंने कि मेनली वो ये काम तभी कर पाते हैं जब वो बाईफेजिक सेल साइकिल को फॉलो करते हैं, राइट, ठीक है। बाईफेजिक सेल साइकिल को फॉलो करते हैं। बाईफेजिक सेल साइकिल क्या होती है? ऐसी सेल साइकिल जिसमें सिर्फ एस और एम फेज होता है, ठीक है, with no G one and G two phase, ये फेज उनमें नहीं देखा जाता है। तो माइटोसिस में एंड क्लीवेज में यही डिफरेंस है कि माइटोसिस में G one, G two, S, M ये सारे फेज देखे जाते हैं, लेकिन क्लीवेज में सिर्फ और सिर्फ एस और एम फेज देखा जाता है, जिसकी वजह से हम इसे बाईफेजिक कहते हैं। तो अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे क्वेश्चन भी कुछ ऐसा ही पूछा गया है। अगर देखें हम यहाँ पे, following fertilization zygote divide rapidly to form the large number of cells within a short time through a process called the cleavage. In some organisms like sea urchin, the cells of early embryo skip some stages of cell cycle in order to achieve this. Which of the following step may be skipped? तो ये बहुत ही डायरेक्ट सा क्वेश्चन है, आपसे पूछा है कि कौन सा स्टेप स्किप करेगा। तो क्लीवेज के बारे में जब हम जब भी हम बात करते हैं, जितना रैपिड डिवीजन हो रहा होता है उस तौर पे हमेशा ही ये देखा जाता है कि जी वन एंड जी टू यानी गैप फेज को स्किप कर दिया जाता है।
So our answer will be G one and G two. ये दोनों फेज को स्किप कर दिया जाता है जब हम फर्टिलाइजेशन के बाद का जो क्लीवेज प्रोसेस होता है उसे स्टडी करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोला है cell cycle division is divided into four phase G one S, G two and M. Standard eukaryotic cell cycle are 12 hours or longer duration. Early embryonic cell cycle are extremely rapid, having a time duration of less than an hour. तो जब हम नॉर्मल सेल डिवीजन की बात करते हैं, जब सेल साइकिल चल रहा होता है तो उसमें G one S, G two M ये चार फेज देखे जाते हैं और लगभग वो अच्छा खासा बारह घंटे का टाइम लेते हैं एक साइकिल, एक सेल साइकिल पूरा कंप्लीट होने में। लेकिन अगर हम अर्ली एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट की बात करें तो वहां पर ये मुश्किल से एक घंटे का टाइम लेता है ये साइकिल। तो ये कैसे हो पाता है, और साथ ही साथ रैपिड डिवीजन भी होता है। तो यहाँ बोला है which of the following phases are drastically reduced in the embryonic cell cycle. कौन से फेज को एम्ब्रियोनिक सेल साइकिल में रिड्यूस कर दिया जाता है। तो ये अगेन वैसा ही क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा सा इनडायरेक्ट है। तो अगेन इसका आंसर क्या होगा, G one and G two, no doubt, क्योंकि जी वन जी टू क्या करते हैं, ये gap one and gap two phase होते हैं, अच्छा खासा टाइम लेते हैं क्योंकि ये ग्रोथ फेज भी कहलाते हैं, ठीक है, तो इनमें टाइम लगता है। लेकिन डिवीजन यानी सिर्फ एस फेज और एम फेज जो है इसमें काफी कम टाइम लग के वो भी रैपिड तरीके से डिवीजन हो रहा होता है क्लीवेज के टाइम पे। तो G two and G, G one and G two phase को रिड्यूस कर दिया जाता है, स्किप कर दिया जाता है। ओके, अच्छा, ये एक और क्वेश्चन है, ऑल्दो इसका कंसेप्ट जो है मैंने डील तो किया है, आपको याद होगा गार्कन प्रोटीन के बारे में, ठीक है। गार्कन प्रोटीन के बारे में मैंने आपको पढ़ाया तो है, लेकिन इस गार्कन प्रोटीन के बारे में मैंने आपको डॉर्सल एक्सिस के केस में पढ़ाया है, इफ यू रिमेम्बर। लेकिन एक और कंसेप्ट आता है जिसको हम कहते हैं बहुत ही ज्यादा डिटेल कंसेप्ट, वो कंसेप्ट मैंने आपको नहीं पढ़ाया है जहां पे गार्कन इनडायरेक्टली एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस के फॉर्मेशन में मदद कर रहा होता है, तो उसी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैं ऑल्दो मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के बता देती हूँ क्वेश्चन क्या है, मैं आपको इसका कंसेप्ट जो है इसी वीडियो में बताऊंगी। क्वेश्चन पूछा गया है, in Drosophila embryogenesis the signal receive from the garkan protein by the follicle cell resultant in result in, in the posteriorization of these cells. यानी गार्कन प्रोटीन जब फॉलिकल सेल के थ्रू रिसीव किया जाता है तो वो उस एरिया को पोस्टीरियर सेल में बदल देता है। Knocking out the gene for the garkan in Drosophila will not result in the failure of. अब ये बोला गया है कि अगर हम इस जीन को नॉकआउट कर दें, मतलब कि इस गार्कन जीन को ड्रोसोफिला में से हटा दें, तो बोला गया है कौन सा यहाँ पर फेलियर नहीं देखा जाएगा, ठीक है। So Drosophila will not result in the failure of. तो आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और समझना है कि पूछा गया कि गार्कन जीन को म्यूटेट करने के बाद भी ऐसा कौन सा चीज होगा जो कि फेलियर नहीं शो करेगा। पहला ऑप्शन है accumulation of maternal mRNA, second है rearrangement of maternal mRNA at the two end of the embryo, थर्ड है establishment of Garkan, sorry gradient of Garkan, and the fourth is establishment of the anterior posterior axis. मैंने आपको क्वेश्चन पढ़ा दिया, अब मैं आपको कंसेप्ट डील करवाती हूँ। फिर जब हम दोबारा से इस क्वेश्चन पे आएंगे तो आपको बहुत आसानी से आप आराम से क्वेश्चन को पहचान पाओगे कि इसमें से आंसर कौन सा होगा। ओके, तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो इन जनरल जैसे कि आपको पता है कि जब हम ड्रोसोफिला की बात करते हैं तो दो टाइप की जीन होते हैं, जाइगोटिक एंड मैटरनल। तो मैटरनल की कहानी क्या होती है कि मैटरनल जीन जो होते हैं वो एमआरएनए फॉर्म में स्टोर होते हैं, ठीक है, और कुछ ऐसे भी जीन होते हैं जो अपने प्रोटीन फॉर्म में चेंज हो जाते हैं, और प्रोटीन फॉर्म में चेंज होने के बाद वो अपना एक ग्रेडियंट स्टेब्लिश कर लेते हैं। ग्रेडियंट स्टेब्लिश करने का मतलब होता है कहीं पे ज्यादा कहीं पे कम। तो अगर हम इन जनरल बात करते हैं, मैं यहाँ पे एक ड्रोसोफिला का एग बनाती हूँ, ठीक है, I mean to say egg chamber बनाती हूँ। सपोज कर लीजिए this is the egg chamber of Drosophila, ठीक है, ये इसके अंदर इस तरीके से। अब ये बाहर की तरफ क्या हो गया, ये बाहर की तरफ हो गया ये सारे के सारे फॉलिकल सेल्स। ये एग चैम्बर है ड्रोसोफिला का, ये बाहर की तरफ फॉलिकल सेल्स आपको देखने को मिल रहे हैं, और इस पूरे को हम मिलाकर जो है एग चैम्बर का नाम देते हैं। और यहाँ पे क्या देखा जाता है, इतने पूरे एरिया में ये जो होता है यहाँ पे एक न्यूक्लियस पाया जाएगा, ठीक है, इसे हम कहेंगे ऊसाइट। ये जो यहाँ पे सेल्स आपको दिख रहे हैं ये सब क्या होंगे, ये सब होंगे फॉलिकल सेल्स, और यहाँ पर पाया जाएगा नर्स सेल, ठीक है। नर्स सेल का काम क्या होता है, नर्स सेल का काम होता है ये जो एमआरएनए बन रहा है ना, ये एमआरएनए को बनाना और उसके बाद उसको ऊसाइट के अंदर भेज देना। यहाँ पे जो नर्स सेल पाई जाती है लगभग पंद्रह पाई जाती हैं, ठीक है, मैंने तो रफली तौर से बना दिया है, लेकिन ऑल ओवर अगर बोला जाए तो नर्स सेल एंड प्लस एक ऊसाइट मिलाकर टोटल सिक्सटीन सेल होती है। ऐसे नर्स सेल जो है टोटल पाई जाती हैं जो कि है फिफ्टीन, ठीक है, दीज आर नर्स सेल. अब इस नर्स सेल का काम क्या होता है, जो भी एमआरएनए ये बनाती है, ये कब की बात हो रही है, ये बात हो रही है अभी तक फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है ड्रोसोफिला में, ठीक है, it is happening before the fertilization. अब होता यह है कि ये जो नर्स सेल एमआरएनए बनाती है, डिफरेंट डिफरेंट एमआरएनए उसको यहाँ पे भेजती रहती है, ठीक है, ये एमआरएनए यहाँ पे आते रहते हैं। अभी कौन कौन से एमआरएनए होंगे, लगभग आप इसमें इसमें वो भी एमआरएनए होते हैं जो कि हमने पढ़ा था, बाइकॉइड एंड नैनोस, ये सारे एमआरएनए होते हैं, क्योंकि ये नहीं भूलना है कि ये एमआरएनए प्रोटीन में आफ्टर फर्टिलाइजेशन ही कन्वर्ट होते हैं, पहले नहीं कन्वर्ट होते हैं, पहले वो एमआरएनए फॉर्म में स्टोर होते हैं। तो यहाँ पर आकर क्या होंगे, यहाँ पर आकर ये एक्यूमुलेट हो जाते हैं, इसको हम बोलते हैं एमआरएनए का एक्यूमुलेशन होना, ठीक है। तो ये चीज देखा जाता है। अब होता क्या है कि यहाँ पर इसी एमआरएनए के फॉर्म में गार्कन भी आता है, मान लेते हैं this is the गार्कन एमआरएनए। अब ये गार्कन एमआरएनए क्या करता है, ये गार्कन एमआरएनए जब ये फेज चल रहा होता है, ये जिस फेज की हम बात करें, this is the egg chamber, तो होता ये है कि ये जो एमआरएनए है ये इस न्यूक्लियस के साथ रहता है, और न्यूक्लियस जब ये वाला फेज चल रहा होता है तो न्यूक्लियस लोकलाइज कर रहा होता है एक जगह से दूसरे जगह पर, और देखा ये जाता है कि कुछ टाइम में ये न्यूक्लियस जो है इस तरफ चला आता है अलॉन्ग विद दिस एमआरएनए, ठीक है। अब ये एमआरएनए जो है यहाँ पर गार्कन एमआरएनए करता क्या है, गार्कन एमआरएनए यहाँ पर प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाता है इस तरीके से। और इतना ही नहीं, ये जो फॉलिकल सेल हमने यहाँ पे बनाए हैं, इस फॉलिकल सेल पे कुछ रिसेप्टर पाए जाते हैं। मेनली उस रिसेप्टर का नाम क्या है, उस रिसेप्टर का नाम होता है टॉर्पिडो, ठीक है। ये टॉर्पिडो सारे फॉलिकल सेल्स पे यहाँ पे पाया जाता है इस तरीके से, और इसको हमने नाम दे दिया टॉर्पिडो। अब ये टॉर्पिडो रिसेप्टर क्या करता है, इस गार्कन प्रोटीन के साथ इसकी स्पेसिफिसिटी होती है। तो गार्कन प्रोटीन ग्रेडियंट बना चुका है, ग्रेडियंट यानी जहां पे ये प्रोड्यूस हो रहा है वहां पे ज्यादा प्रेजेंट है, और जहां पे, जहां से ये बहुत दूरी बनाए रखा है इसने वहां पे ये कम प्रेजेंट है। अब जैसे ही ये गार्कन और टॉर्पीडो बाइंड करते हैं, ये वाला एरिया कौन सा है, अगर आप ध्यान से देखें तो ये वाला एरिया पोस्टीरियर में आगे चल के बनता है और ये वाला एरिया एंटीरियर में बनता है। लेकिन ये कैसे बनता है, जैसे ही ये गार्कन टॉर्पीडो के साथ बाइंड करता है, होता ये है कि इनकी बाइंडिंग की वजह से क्या होता है, इनकी बाइंडिंग की वजह से मैं यहाँ पे बताती हूँ, यहाँ पे एक लिपिड काइनेज एक्टिवेट होता है, ठीक है। वो लिपिड काइनेज क्या करता है, इसी एरिया में पीएआर नाम के प्रोटीन को, पीएआर वन नाम के प्रोटीन को एक्टिवेट कर देता है। अब जब ये पार प्रोटीन एक्टिवेट होता है, मतलब इसी एरिया में एक्टिवेट हो रहा होता है, मतलब पूरा का पूरा अगर हम बात करें इस, इसी जोन में, ठीक है, ये जब एक्टिवेट होता है पीआर प्रोटीन तो इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है ऊसाइट के अंदर, ठीक है, ऊसाइट के अंदर क्या करना, ऊसाइट के अंदर इसका काम होता है कि ये ऑर्गेनाइज करता है माइक्रोट्यूब्यूल को, it organises the, organises the microtubule. अब वो माइक्रोट्यूब्यूल क्या करते हैं, वो माइक्रोट्यूब्यूल जो होते हैं, कुछ माइक्रोट्यूब्यूल मान लीजिए यहाँ पर, वैसे तो यहाँ पर इन जनरल देखा जाए तो काइनेसिन एंड डाइनिन इस्तेमाल किए जाते हैं, बट वो बहुत ज्यादा डिटेल हो जाएगा, इसलिए मैं चाह रही हूँ कि मतलब बहुत ज्यादा भी हम डीप बेसिस पे ना जाएं, आपको समझ में भी आ जाए और क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाए। तो मान लेते हैं यहाँ पे माइक्रोट्यूब्यूल का एक्टिवेशन होता है, तो एक जो माइक्रोट्यूब्यूल होता है वो क्या करता है, वो बाइकॉइड को बाइकॉइड एमआरएनए के साथ बाइंड करके उसको कहाँ लेकर जाता है, उसको लेकर जाता है एंटीरियर में, ठीक है। और दूसरा माइक्रोट्यूब्यूल क्या करता है, वो नैनोज एमआरएनए को बाइंड करता है और उसको लेकर जाता है पोस्टीरियर एरिया में। यानी कुछ टाइम बाद ऐसा हो जाता है कि ये वाले एरिया में, ये वाले एरिया में कुछ टाइम बाद बाइकॉइड, इस वाले एरिया में बाइकॉइड एमआरएनए पाया जाता है, ओके, और इस वाले एरिया में इन जनरल देखा जाए तो नैनोज एमआरएनए पाया जाता है।
तो आपको पता है जहां पे नैनोज एमआरएनए है वहां पर पोस्टीरियर बनेगा, जहां पे बाइकॉइड एमआरएनए है वहीं पे वो बाइकॉइड प्रोटीन में बदलेगा आफ्टर फर्टिलाइजेशन और वो वहां के एरिया को एंटीरियर बनाएगा। अब आप खुद मुझे बताइए कि क्या यहाँ पर टॉर्पीडो और गार्कन का रोल डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपको देखने को नहीं मिल रहा है in case of the posterior axis formation. और सीधी सी बात है जिस एरिया को वो पोस्टीरियर बनाएगा उसके अपोजिट वाले एरिया को वो एंटीरियर बनाएगा। तो जब हम बहुत स्पेसिफिक और सेलेक्टिव बेसिस पे स्टडी करते हैं तो हम ये कहते हैं कि बाइकॉइड की वजह से एंटीरियर एरिया बनता है एंड नैनोज की वजह से पोस्टीरियर एरिया बनता है। लेकिन अगर हम बैक स्टडी करते हैं, मतलब कि पूरे रीजंस के साथ पढ़ते हैं कि ऐसा क्यों होता है, तो ये होता है रीजन कि गार्कन प्रोटीन जो है टॉर्पीडो के साथ बाइंड करता है, इसके बाइंडिंग की वजह से पीएआर प्रोटीन एक्टिवेट होता है, पीएआर प्रोटीन की वजह से बाइकॉइड को उसका सही लोकेशन मिलता है एंटीरियर का एंड नैनोस को उसका सही लोकेशन मिलता है पोस्टीरियर का, और इस रीजन की वजह से एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस स्टेब्लिश होते हैं। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि गार्कन भी जो है यहाँ पर अपना रोल प्ले कर रहा है make, for making the particular area into the posterior axis. ठीक है, तो ये सारा केस हो गया, फाइन। तो हम ये कह सकते हैं कि जहां पर गार्कन एंड टॉर्पीडो अपना मेनली सिग्नलिंग कर रहे हैं वो वाला एरिया जो है पोस्टीरियर में बदल जाएगा और अपोजिट वाला एरिया एंटीरियर में बदल जाएगा। लेकिन इस कंसेप्ट को आपको कंफ्यूज नहीं करना है with the dorsal ventral axis. Dorsal ventral axis की कहानी पूरी अलग चलती है, वहां पर टॉर्पीडो एंड गार्कन काम करते हैं वेरी ऑब्वियस, लेकिन उस टाइम तक क्या होता है गार्कन जो है माइग्रेट करता करता हुआ यहाँ पे चला आता है, तो वो केस अलग है, वो उससे इसको आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं करना है। ये बहुत ही इनिशियल स्टेज में हो रहा है और उसे काम करने का तरीका पूरा अलग है। अब अगर हम वापस से आते हैं तो जरा क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए, आपको क्या बोला गया था, knocking out the gene for the Garkan in the Drosophila will, uh, Drosophila will not result in the failure of, यानी सिंपल भाषा में कहें तो पूछा गया है कि क्या चीज गड़बड़ नहीं होगी। पहला है accumulation of maternal mRNA, second is rearrangement of maternal mRNA into the two end of the embryo, third is establishment of gradient of Garkan and the fourth is establishment of anterior posterior axis. तो पहले मुझे बताइए कि फर्स्ट अगर देखा जाए फोर्थ ऑप्शन बोला है एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस का फॉर्मेशन हो जाएगा, नहीं होगा क्योंकि गार्कन क्या बोला गया है, नॉक आउट कर दिया गया है गार्कन के जीन को, तो इसका फॉर्मेशन नहीं होगा क्योंकि एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस तभी बनते हैं जब गार्कन काम करता है। सेकेंड, थर्ड है establishment of the Garkan, gradient of Garkan. Garkan का ग्रेडियंट भी नहीं होगा क्योंकि जब जीन प्रोटीन में बदलता है तब ग्रेडियंट फॉर्म होता है, लेकिन यहाँ पे तो जीन को नॉकआउट कर दिया गया है।
बी में बोला है rearrangement of maternal mRNA at the two end of the embryo. अब सोचिए, आप बताइए मुझे मैटरनल एमआरएनए किसके बारे में बोला है? बाइकॉइड और नैनोस के बारे में बोला है। तो जब गार्कन है नहीं तो गार्कन इनिशियल वाला सिग्नलिंग शुरू नहीं करेगा, और वो शुरू नहीं करेगा तो bicoid anterior, bicoid mRNA anterior में नहीं जाएगा और नैनोज एमआरएनए पोस्टीरियर में नहीं जाएगा। तो ये दोनों मैटरनल एमआरएनए दो एंड में पहुँच ही नहीं पाएँगे, यानी ये भी, इसका भी फेलियर हो जा रहा है, इसका भी फेलियर हो जा रहा है, इसका भी फेलियर हो जा रहा है। क्वेश्चन में पूछा है किसका फेलियर नहीं होगा। पहला है एक्यूमुलेशन ऑफ मैटरनल एमआरएनए। मुझे बताइए यहाँ पे जो मैटरनल एमआरएनए बन रहे थे, क्या इनका रिलेशन किसी भी एंगल से प्रेजेंस ऑफ गार्कन से रिलेटेड है? क्या गार्कन के प्रेजेंट रहने की वजह से इनका एक्यूमुलेशन इफेक्ट होता है? नहीं, इनको तो हर हाल में एक्यूमुलेट होना है, क्योंकि यहाँ पे इनको यहाँ पे भेजने का काम करिए नर्स सेल, तो यहाँ पे ये एक्यूमुलेट हो जाएँगे। ये बोलिए कि इसके बाद इनका सही लोकेशन जो है वो नहीं मिल पाएगा इनको, लेकिन एक्चुअल में एमआरएनए तो यहाँ पे एक्यूमुलेट हो ही जाएँगे, क्योंकि गार्कन का एक्यूमुलेशन से कुछ लेना देना नहीं है। तो अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पे हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाता है कि मैटरनल एमआरएनए के एक्यूमुलेशन पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इवन अगर गार्कन को मतलब कि ड्रोसोफिला से रिमूव कर दिया जाए या नॉकआउट कर दिया जाए तो मैटरनल एमआरएनए अभी भी आके एक्यूमुलेट होंगे, लेकिन सही लोकेशन पे नहीं होंगे, जहाँ पे उनको होना चाहिए वहाँ पे वो नहीं होंगे, ठीक है। तो ये था एक क्वेश्चन, हमें थोड़ा टाइम लगा लेकिन वेरी ऑब्वियस, क्योंकि मैं वहाँ पे इसको मैंने डील नहीं कराया था, because I was not knowing कि इतने डीप बेसिस पे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, but that is not at all a problem. आपको कंसेप्ट गेन करने से मतलब होना चाहिए, चाहे हम किसी भी फॉर्म में गेन करें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, fertilised single cell cattle egg is what type of stem cell. अब देखिए किसी भी, किसी भी ऑर्गेनिज्म का फर्टिलाइज्ड एग की अगर हम बात करें, यानी एक ऐसा एग जो अभी जस्ट स्पर्म से मिलके बना, स्पर्म से मिला है और उसके बाद वो फर्टिलाइज होके जाइगोट बना चुका है, तो जाइगोट तो हर हाल में ही कुछ भी कह लो वो टोटीपोटेंट ही होता है, राइट। वो टोटल ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट करवाता है, तो इसमें तो कोई शक की बात नहीं है कि it will be the totipotent stem cell. So fertilized single cell cattle egg is what type of stem cell? It is the type of the totipotent stem cell. क्योंकि प्लूरीपोटेंट तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट करवाते हैं, मल्टीपोटेंट तो सब, अ, कुछ, अ, स्मॉल सबसेट ऑफ सेल बनाते हैं, नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता। ओके, अगला क्वेश्चन है the germ layer that produces nervous system is. आपको मैंने गैस्ट्रुलेशन का टॉपिक पढ़ा है, राइट। गैस्ट्रुलेशन का टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको, उसमें जो जो जर्म लेयर क्या क्या चीजें बना रही थी वो आपको ध्यान में रहना चाहिए, क्योंकि उससे देखिए कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। वहाँ पे मैंने आपको ये भी पढ़ाया है कि नर्वस सिस्टम जो होता है वो कौन से जर्म लेयर से मिलकर बनता है, that will be from ectoderm, ठीक है। एक्टोडर्म से जैसे कि आईज हो गए, ठीक है, नर्वस सिस्टम हो गया, ये सारे एरिया क्या होते हैं, मेनली एक्टोडर्म से मिलकर बनते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, embryonic stem cell are unipotent, totipotent, pluripotent, differentiated. Okay, तो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल कौन हो गए? एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल को ही तो हम आईसीएम कहते हैं, बोलते हैं inner cell mass, right. Inner cell mass को ही, right, rather to से इनर सेल मास को ही हम एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल कहते हैं। और हमें, हमने ये भी पढ़ा है कि आईसीएम को या ईएससी को हम किस कैटेगरी में डालते हैं, हम कहते हैं it is the type of the pluripotent stem cell. एक ऐसा स्टेम सेल जो कि एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट करवाता है, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक पोर्शन को नहीं बनाता है, सिर्फ एम्ब्रियोनिक पोर्शन को बनाता है, जो कि क्या कर रहा था, जो कि जाइगोट को बनाने का काम, सॉरी, जो कि, अ, एम्ब्रियो को बनाने का काम कर रहा था। And hence the name has been given ESC, that is embryonic stem cell. ठीक है, तो आपका आंसर हो गया यहाँ पर कौन सा, pluripotent stem cell. Next question आता है, the niche of stem cell in the human skin is. तो एक ऐसा नीश जहां पे स्टेम सेल रहते हैं वो भी ह्यूमन स्किन में, वो कौन सा होगा? तो ये एक टाइप का फैक्चुअल क्वेश्चन है। पहला है dermal papilla region of the hair follicle, second है bulge region of the hair follicle, third is sebaceous gland and the D, D is Malpighian layer. तो इसका आंसर कौन सा होगा? सेकंड होगा, जो बल्ज होता है, बल्ज रीजन होता है हेयर फॉलिकल का, वहां पर स्टेम सेल के निश पाए जाते हैं mainly in the human skin. Okay, अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है, which of the following type of stem cell have a highest risk of teratoma formation. Okay, अब यहाँ पे देखिए एक नया वर्ड आ गया, टेराटोमा फॉर्मेशन। ये कौन से स्टेम सेल ऐसे होते हैं जिनके पास रिस्क बहुत ज्यादा होता है टेराटोमा फॉर्मेशन का? टेराटोमा क्या होता है? मतलब एक ऐसा, आ, मतलब कि टेराटोमा एक टाइप का एक कैंसरस कंडीशन ही हो जाता है। जैसे हम बोलते हैं ना कि जब कुछ ऐसे सेल्स में, एम्ब्रियोनिक सेल्स में जब प्रॉब्लम होती है तो वो क्या कर सकता है, वो टेराटोमा फॉर्म कर सकता है। तो जो टेराटोमा होते हैं वो एक टाइप के ट्यूमर ही होते हैं, ठीक है, लेकिन ये जर्म सेल ट्यूमर मतलब इनको हम मेनली मानते हैं। अब ये होता क्या है, तो टेराटोमा जो वर्ड आता है यहाँ पर अगर ध्यान दिया जाए तो एक वर्ड आता है जिसे हम बोलते हैं टेराटोजेनेसिस। टेराटोजेनेसिस क्या होता है? टेराटोजेनेसिस एक टाइप का बर्थ डिफेक्ट होता है। मतलब कि मान लीजिए कोई अभी, अ, ऑफस्प्रिंग या कोई बच्चा अभी पैदा नहीं हुआ है और मदर अगर कुछ ऐसे, अ, केमिकल से, कुछ ऐसे फैक्टर से एक्सपोज होती है, जैसे कि मान लीजिए अल्कोहल हो गया, हाईएस्ट कंसंट्रेशन ऑफ ड्रग्स हो गया, तो होता क्या है कि वो मदर पे तो कुछ खास इफेक्ट पड़ता नहीं है, लेकिन जो फीटस उसकी बॉडी में है उस पे वो इफेक्ट डालता है और यही इफेक्ट जो उस बच्चे में डिफेक्ट क्रिएट करता है उसे हम टेराटोजेनेसिस कहते हैं। और जो फैक्टर्स हैं ठीक है, जो फैक्टर्स हैं जो ये कॉज करते हैं, कॉजिंग फैक्टर जो है उसे हम बोलते हैं teratogens. So these are the factors which are causing teratogenesis. ठीक है, तो टेराटोजेनेसिस प्रोसेस हुआ, टेराटोजेंस फैक्टर हो गया, इन्हीं से रिलेटेड एक टाइप का कैंसरस कंडीशन को हम टेराटोमा कहते हैं। तो बोला जा रहा है कौन से सेल हाईएस्ट रिस्क पे होते हैं। तो मेनली अगर मैं आपको बताऊं, जब डेवलपमेंटल फेज चल रहा होता है तो थ्री से लेकर एट वीक तक का जो डेवलपमेंट होता है फीटस का, वो सबसे ज्यादा हाईली रिस्क पे होता है मतलब कि टेराटोजेनेसिस के लिए, यानी उसके अंदर बर्थ डिफेक्ट देखे जा सकते हैं जब एक बच्चा तीन से आठ वीक तक के लिए, आठ वीक के बीच में उसका ग्रोथ चल रहा होता है। जैसे कि अगर मैं आपको एक पिक्चर यहाँ पे दिखाती हूँ, सो लुक एट दिस, ये पिक्चर आपको दिखा रही है कि कौन से फेज में टेराटोजेनेसिस का इफेक्ट बहुत ज्यादा होता है। ओके, तो फॉर एग्जाम्पल अगर ये जो रेड कलर का पोर्शन है, ठीक है, मेजर कॉन्जेनाइटल एनॉमलीज, यानी यहाँ पे एबनॉर्मेलिटीज प्रोड्यूस होगा, जो रेड कलर वाला बार है आप उतना देखिए, तो आप ध्यान देंगे ये रहा थर्ड वीक ऑफ डेवलपमेंट, यहाँ पे एक एक दिखा के रखा है कि कैसे फीटस डेवलप हो रहा है। थर्ड वीक से लेकर लगभग एट वीक तक या थर्ड से लेकर नाइन वीक तक आप कंसीडर कर लीजिए, रफली जो होता है वो लगभग थ्री टू एट वीक हम कंसीडर करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर इस फेज, इस टाइम ड्यूरेशन में जब ये बच्चा तीन से आठ वीक के बीच में है, अभी ग्रो कर रहा है, और उस वक्त पे अगर मदर कुछ ऐसे टेराटोजन से एक्सपोजर हो जाता है उनका जो कि कैपेबल है टेराटोजेनेसिस करवाने में, तो बच्चे के अंदर डिफेक्ट देखने को मिलता है। जैसे कि अगर देखा जाए तो तीन से लेकर नौ वीक तक रेगुलर बेसिस पे central nervous system high risk पे हो, रिस्क पे होता है कि ये अफेक्टेड हो सकता है टेराटोजन से। अगर बात करें हार्ट का, तो यहाँ पे देखा जाता है कि लगभग इसका रिस्क होता है थ्री से लेकर सिक्स वीक तक, मतलब हम यहाँ पे लिखना चाहें किसका रिस्क कितने वीक तक है, तो ये लगभग थ्री से नाइन तक देखा जा रहा है। हार्ट की अगर हम बात करें, क्योंकि ये जो येलो पोर्शन है वो बता रहा है functional defect and minor anomaly anomalies, यानी यहाँ पे फंक्शन में डिफेक्ट आएगा और साथ ही साथ जो एबनॉर्मेलिटीज हैं वो थोड़ा माइनर बेसिस पे देखी जाएगी। हार्ट में अगर सीवियर या बहुत ज्यादा हाईली रिस्क की अगर हम बात करें तो ये हो सकता है थ्री से लेकर सिक्स वीक तक, ठीक है। अपर लिम्स का डिफेक्ट कब तक देखा जा सकता है, ये देखा जा सकता है फोर से लेकर फाइव वीक तक। इसमें ये जो ड्यूरेशन आपको बता रही हूँ, इस ड्यूरेशन में सबसे हाई रिस्क होता है कि टेराटोजेंस फीटस पे इफेक्ट डाल सकता है अगर मदर टेराटोजेंस से एक्सपोजर, मतलब मदर का अगर एक्सपोजर हो रहा है तो। आईज की बात करें तो आईज जो है लगभग फोर से लेकर आप देख सकते हो यहाँ पर लगभग रफली एट वीक तक जो है हाई रिस्क पे रहता है। लोअर लिम्ब की बात करें तो ये रहता है फोर से लेकर फाइव वीक तक। टीथ की बात करें तो ये रहता है सेवन से लेकर एट वीक तक। एंड पैलेट्स का अगर हम बात करें तो ये होता है सेवन से लेकर एट तक। एक्सटर्नल जेनिटेलिया का केस अगर हम देखते हैं तो ये भी सेवन से लेकर एट तक होता है। और ईयर की अगर हम बात करें तो ईयर लगभग फोर से लेकर नाइन वीक तक, इतने पे रिस्क आप देख सकते हो कि देखा जाता है, ठीक है। तो जो एम्ब्रियोनिक पीरियड होता है, देखिए ध्यान से, जो एम्ब्रियोनिक पीरियड है वही एक्चुअल में सबसे ज्यादा हाई रिस्क पे है, क्योंकि एम्ब्रियोनिक पीरियड सी थ्री से लेकर एट वीक तक देखा जाता है, उसके बाद फीटल पीरियड शुरू हो जाता है। तो जो सबसे ज्यादा मतलब कि एक ढंग से आप कह सकते हो मैक्सिमम जो डेवलपमेंट का टाइम चलता है, जो बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल डेवलपमेंट होता है, वो थ्री से लेकर नाइन एट वीक तक के बीच में देखा जाता है। इसीलिए वो फेज ज्यादा अफेक्टेड भी होता है अगर टेराटोजन अफेक्ट कर रहे हैं मदर की बॉडी में तो। तो इस ढंग से जो है आपको देखने को मिल रहा है कौन सी चीजें हैं, क्या है एवरीथिंग। यहाँ पर जो है इन्होंने कॉमन साइट बता रख के रखा है टेराटोजन एक्शन का, कि जैसे कि यहाँ पर अगर आईज जो है मेनली थ्री से लेकर फाइव, थ्री से लेकर फाइव वीक की अगर बात करें हम, तो यहाँ पे आईज, हार्ट, ईयर्स, लिम्स, इन सब में डिफेक्ट आने के चांसेस होते हैं अगर मदर किसी टेराटोजन से एक्सपोज हो रही है तो। तो ये केस था, राइट। अब अगर हम ऑप्शन पे आते हैं तो बोला है कि which of the following type of stem cell have the highest risk of teratoma formation. Haematopoietic stem cell तो होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि हेमाटोपोइटिक स्टेम सेल की अगर हम बात करते हैं तो ये लगभग उस स्टेम सेल की बात करिए जो कि ब्लड ब्लड का फॉर्मेशन करवाता है, तो वो तो बहुत बाद में मल्टीपोटेंट के अंदर चला आता है। स्पर्मेटोगोनियल स्टेम सेल की तो बात यहाँ पे हो नहीं, हो नहीं रही है, क्योंकि ये हम एक ऐसे फेज की बात कर रहे हैं, टेराटोमा एक ऐसे फेज पे होता है जब जाइगोट का फॉर्मेशन हो गया और एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट चल रहा है। मेसेनकाइमल स्टेम सेल होगा नहीं, तो हमारे पास ऑप्शन कौन सा बच गया, एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल, क्योंकि ये जो स्टेज है वो कौन सा चल रहा होता है, यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो ये it is the embryonic period, तो हेंस एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल जो होते हैं वो सबसे ज्यादा अफेक्टेड होते हैं। अब इस ढंग से यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, तो आई थॉट कि मैं इसको क्वेश्चन के फॉर्म में ही आपको कंसेप्ट भी गेन करवाऊं कि क्या होता है, कैसे होता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि teratogenesis is a type of the process जिसमें कि बर्थ डिफेक्ट देखा जाता है, और ये डिफेक्ट मेनली जो है अफेक्ट करता है थ्री से एट वीक तक, ये ज्यादा सीरियस अफेक्ट करता है in case of the foetus या फिर एम्ब्रियोनिक फेज आप कह सकते हो, ठीक है, एम्ब्रियोनिक फेज। और हम अगर इसी जर्म सेल में अगर हम बात करें कि अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो उसे हम टेराटोमा कहते हैं, यानी cancer of a type of the germ cell, इसे हम टेराटोमा कह सकते हैं। सो टेराटोमा क्या है? It is a type of the germ cell tumour, ठीक है, जर्म सेल का ट्यूमर हो जाना, that is what a type of the teratomas भी कहा जाता है, टेराटोमा भी कहा जाता है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आज हमने क्वेश्चन के मीडियम से कुछ कंसेप्ट गेन किया, थोड़ा सा कुछ अलग ट्राई किया मैंने कि क्वेश्चन भी प्रैक्टिस हो जाए और उसके बहाने हम कुछ स्पेसिफिक तरीके से कंसेप्ट भी गेन कर लें। सो आई एम एक्सपेक्टिंग कि ये सेशन आपके लिए यूजफुल रहा होगा।